हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और अच्छी तरह अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। अभी हम शुरू करने जा रहे हैं linear equations class 8 Pearson IIT foundation से, या यूँ कहें IIT Foundation class 8, है ना। इसके जो क्वेश्चंस हैं मैंने ऑलरेडी ऑलमोस्ट सारे के सारे डिस्कस कर दिए हैं। अब मैं सोचता हूं कि कुछ बच्चों को थ्योरी में प्रॉब्लम हो रहा है, कॉन्सेप्चुअली कोई प्रॉब्लम हो रहा है, तो मैं थ्योरी ही क्यों ना कर दूं। तो आज इस थ्योरी में, इस लेक्चर में हम थ्योरी बताएंगे और पूरा कंप्लीट नहीं करेंगे, देखते हैं कितना कर पाते हैं। तो शुरू करते हैं Linear Equations। वैसे आपके इस Linear Equations में ही, इस चैप्टर में ही लीनियर इन इक्वेशंस को भी डिस्कस किया है, जो कि हम डिस्कस कर देंगे, डोंट वरी फॉर दैट। तो लीनियर इक्वेशन तक बात पहुंचने तक हमको क्या-क्या पढ़ना है, ठीक है, आप वो देख लीजिए। देखिए, Linear Equations को समझने से पहले सबसे पहले हमें समझना है किसके बारे में, कांस्टेंट और दूसरा Variable। मैं बस लिखाते जा रहा हूं, आप समझते जाइए। कांस्टेंट ऐसे वैल्यू को कहेंगे जिसको हम चेंज नहीं कर सकते, मतलब वैल्यू होगा, प्रॉपर एक वैल्यू होगा जो फिक्स्ड होगा। क्या होगा? तो कांस्टेंट इज बेसिकली फिक्स्ड, जो चेंज ना हो। जैसे मैं लिखूं 2 कांस्टेंट है, जैसे मैं लिखूं 5 कांस्टेंट है, मैं लिखूं 13 कांस्टेंट है। ये भी आप जान लें, 2 5 ये डिजिट्स हैं, नंबर्स भी हैं। डिजिट्स कौन कौन है? 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9। डिजिट्स से नंबर बनता है, जैसे एक डिजिट का नंबर होता है, दो डिजिट के नंबर्स होते हैं, और भी तरह के नंबर्स हैं, जैसे 1.5 डेसिमल नंबर्स, ये भी फिक्स्ड है। जैसे होता है 1.33333, ये भी फिक्स्ड है। ये सब क्या है? कांस्टेंट है। और कांस्टेंट में कभी-कभी आता है, आप जानते होंगे पाई, ई, ये भी कुछ नंबर्स हैं जिनको हम इर्रेशनल नंबर्स कहते हैं। मतलब जितने तरह के रियल नंबर्स हैं वो सारे के सारे कांस्टेंट हैं। वैसे इमेजिनरी नंबर्स का भी कॉन्सेप्ट है जो आपको अभी नहीं पढ़ना है। और उसी तरह से हम ए, बी, सी, है ना, ये इस तरह के लेटर्स का भी इस्तेमाल करते हैं कभी कांस्टेंट के लिए, लेकिन इन कांस्टेंट के वैल्यू के बारे में हमें पता नहीं है। पाई और ई का वैल्यू होता है, डोंट वरी, वो कभी बताया जाएगा। लेकिन जिस कांस्टेंट, जैसे पता है कि वो फिक्स्ड है लेकिन हमें उसका वैल्यू पता नहीं है, बस है पता कि फिक्स है, कुछ ना कुछ वैल्यू है, तो ऐसे कांस्टेंट को बोलते हैं अननोन कांस्टेंट। तो कांस्टेंट की दो किस्में हो गई, क्या क्या? नोन और क्या होगा? अननोन। अननोन कांस्टेंट को आप Variable ना माने, वो फिक्स तो है बट पता नहीं है, बस यही फर्क है। Variable की बात अगर करें तो क्या होता है? Variable ऐसा क्वांटिटी जो चेंज हो, वेरी कर सके, कैन वेरी।
वेरीज, है ना, जो भी बोले, Variable मतलब वेरी करेगा, सिंपल सी बात है, है ना। तो वेरी करेगा, जैसे वेरी करने के लिए हम लोग कुछ सिंबल इस्तेमाल करते हैं, एक्स वाई जेड इस तरह का, ये सब वेरिएबल्स हैं। मतलब एक्स का वैल्यू हम वन पुट कर दें, कभी टू, कभी वन पॉइंट फाइव, कभी पाई, तो एक्स का वैल्यू हम चेंज कर सकते हैं, लेकिन one two one point five pi these pi these are constants. मतलब Variable में हम कांस्टेंट पुट कर सकते हैं और कुछ भी पुट कर सकते हैं। तो समझ गए, कांस्टेंट जो फिक्स होता है और Variable जो वेरी कर सकता है। अब आते हैं तीसरी बात में, जिसको हम बोलते हैं न्यूमेरिकल एक्सप्रेशन। मैथ्स में आप कुछ भी लिखते हैं वो एक्चुअल में एक्सप्रेशन है। जैसे मैं लिखूं टू और थ्री और इसको मैंने ऐड किया प्लस ऑपरेटर से, तो ये एक ऑपरेशन बना, I am sorry expression बना। चूंकि इसमें सिर्फ नंबर्स इस्तेमाल हुआ है, कांस्टेंट ही इस्तेमाल हुआ है, तो ऐसे एक्सप्रेशन को हम बोलते हैं न्यूमेरिकल एक्सप्रेशन। क्या बोलते हैं? Numerical expression. यहाँ पे इंटू हो सकता है, डिवाइड हो सकता है, इस तरह का। उसी तरह से आता है अलजेब्रिक एक्सप्रेशन। अलजेब्रिक का स्पेलिंग ध्यान से देखिए, A L G E B R A I C. तो अलजेब्रिक एक्सप्रेशन में बस क्या होता है, जैसे मैं टू प्लस थ्री लिखा तो किसी एक कांस्टेंट के प्लेस में हमने एक Variable कर दिया। मतलब पूरे एक्सप्रेशन में अगर एक मिनिमम कोई ना कोई Variable आ जाए, that very expression is called algebraic expression. कुछ भी हो सकता है, इनटू डिवाइड और भी तरह का हो सकता है, ठीक है। अब आते हैं मैथमेटिकल सेंटेंस में। किसमें आते हैं? मैथमेटिकल सेंटेंस। देखिए सेंटेंस तब ना बनेगा, मैं बोलूं टू प्लस थ्री सेंटेंस नहीं बना, लेकिन मैं बोलता अगर two plus three is equal to five sentence बन गया। तो मैथमेटिकल सेंटेंस बनने के लिए आपको इक्वालिटी का साइन चाहिए, या लिख सकते हैं two plus three is greater than four, या लिख सकते हैं, समझ रहे हैं, x plus five is equal to six, x का वैल्यू अगर वन पुट करेंगे तो सेटिस्फाई करेगा, या लिख सकते हैं x plus two greater than equal to six. किसी भी तरह से अगर हम लिखें, या smaller than equal to six, तो ये जो हमने साइन इस्तेमाल किया इक्वालिटी का और इनइक्वालिटी का, इक्वालिटी तो सिर्फ इक्वल है, इनइक्वालिटी कई तरह के इनइक्वालिटीज कह सकते हैं, ग्रेटर देन हो सकता है, स्मॉलर देन हो सकता है, ग्रेटर देन और इक्वल टू जो आगे पढ़ेंगे, स्मॉलर देन और इक्वल टू हो सकता है। ये सब मैथमेटिकल सेंटेंस कहलाता है। मतलब एक्सप्रेशंस में अगर कहीं ना कहीं हम क्या लगा दें, इक्वल टू और इनइक्वालिटीज का साइन, इक्वालिटी और इनइक्वालिटीज के साइन इस्तेमाल कर लें, that will be mathematical sentence. Okay, जैसे बोलूं मैं बहुत, नहीं हुआ, ये एक्सप्रेशन है। लेकिन मैं बोलूँ मैं बहुत अच्छा पढ़ाता हूँ, तो अच्छा पढ़ाता हूँ एक एक्सप्रेशन है, मैं बहुत एक एक्सप्रेशन है, दोनों को मैंने मिला दिया तो क्या बन गया, सेंटेंस बन गया। सेंटेंस के लिए कई एक्सप्रेशंस को मिलाना पड़ता है और उसमें कोई ना कोई सिंबल इस्तेमाल करना पड़ता है। जैसे I am a very good teacher, मान लेते हैं अगर मैं बोलूँ अपने बारे में, अपनी तारीफ करूँ तो फुल स्टॉप देना पड़ेगा ना सेंटेंस कंप्लीट होने के लिए। यहाँ पे क्या देना पड़ता है, इक्वलिटी, इधर क्या देना पड़ता है, फुल स्टॉप। तो ये जो हम पढ़ा रहे हैं एक्चुअली एक लैंग्वेज से ही मोटिवेट होके, मतलब लैंग्वेज में जिस तरह से होता है अल्फ़ाबेट, अल्फ़ाबेट से क्या बनता है, वर्ड्स, वर्ड से क्या बनता है, सेंटेंसेस। उसी तरह से हमारी स्टोरी बनती है, फिर कहानियाँ, कहानियों से फिर किताब बनती है। उसी तरह से यहाँ पे नंबर्स, नंबर्स किससे बनता है, डिजिट से, डिजिट से नंबर्स, नंबर्स में हम दो तरह से बातें की, एक कांस्टेंट और एक Variable. उनके साथ हमने ऑपरेशन किया तो वो एक्सप्रेशन बना, फिर इक्वालिटी इनइक्वालिटीज लेके आए तो सेंटेंस बन गया। और सेंटेंसेस से क्या बनता है आपको पता है, किताब बन जाती है, कहानी बनती है, और कहानियों से क्या बनती है, किताब बन जाती है, और किताबों से क्या बनता है, लाइब्रेरी बन जाती है। तो सारी चीज़ें हैं। तो इसी तरह से मैथमेटिक्स में भी बातें होती है। Mathematics, you can say that mathematics is a language जिनमें बात शुरू होती है डिजिट से, और डिजिट से नंबर्स बनता है, नंबर्स से फिर आपका Variable कांस्टेंट का डिस्कशन होता है, फिर उसके बाद एक्सप्रेशन आता है, फिर एक्सप्रेशन से सेंटेंस आता है। अब मैथमेटिकल स्टेटमेंट्स की अगर बात करें, मैथमेटिकल स्टेटमेंट, स्टेटमेंट का मतलब ट्रू हो या फॉल्स हो। आप कई किताबों में, मतलब आपके क्वेश्चंस में आप देखे होंगे लिखा हुआ रहता है which of the following statements are correct. मतलब स्टेटमेंट का मतलब ही या तो करेक्ट होगा नहीं तो इनकरेक्ट होगा। जैसे मैं लिखूं two plus three is equal to nine, क्या दो और तीन नाइन होगा? तो ये एक स्टेटमेंट है। कैसा स्टेटमेंट है? फॉल्स स्टेटमेंट, इसमें ट्रू होने का कोई चांस नहीं। Two plus three is equal to five, ये क्या है? ट्रू स्टेटमेंट है ना। तो इसी तरह से स्टेटमेंट होता है जो या तो ट्रू हो नहीं तो फॉल्स हो, दोनों नहीं हो सकता। क्लियर है? इस तरह की चीज है। लेकिन Variable की अगर बात करें, मैंने x plus three is equal to five, तो x का वैल्यू यहाँ टू पुट करेंगे तभी ये फाइव होगा, हमेशा नहीं, सिर्फ टू के लिए, सिर्फ किसके लिए? टू के लिए। समझ गए? तो ये सेंटेंस तो है लेकिन स्टेटमेंट नहीं है नीचे वाला, इसके बारे में बात नहीं कर सकते हैं कि ये ट्रू है कि फॉल्स है। ये कभी ट्रू होगा और कभी फॉल्स होगा, समझ रहे हैं? नेक्स्ट आता है आइडेंटिटीज। क्या आता है बताइए? आइडेंटिटीज। जैसे आपने कभी पढ़ा होगा x प्लस वाई का होल स्क्वायर, Variable है यहाँ पे x square plus two x y plus y square. X और y का कुछ भी वैल्यू आप पुट करके देखें तो ये पूरा का पूरा जो सेंटेंस है ये सेटिस्फाई करेगा, मतलब ये हमेशा ट्रू होगा। आप x और y के वैल्यू को ये नहीं कह सकते हैं कि वन और टू में सेटिस्फाई कर रहा है, टू थ्री में सेटिस्फाई नहीं करेगा। दिस, ये जो Equation है, ये जो Equation हमने लिखा है, ये हमेशा का हमेशा क्या करेगा, सेटिस्फाई करेगा। फिर मैं एक बात बता दूं, अगर Variables हैं और अब इक्वलिटी साइन दे दी, इसको इक्वेशन कहता है। इनइक्वलिटी साइन होता है तो क्या होता है? इनइक्वेशन। तो यही इक्वेशन है। देखिए x plus three is equal to five, equal to है ना, तो इक्वेशन बन गया। क्वेश्चंस करेंगे तो आपका भी और क्लियर हो जाएगा। ये भी एक इक्वेशन है, एक फार्मूला है जो हमेशा वैलिड है, तो इसको बोलते हैं आइडेंटिटी। लेकिन यहीं पे लिखते हैं अगर x प्लस वाई का whole square x square plus y square, two x y छोड़ देते तो ये सेटिस्फाई हमेशा नहीं करता। हाँ, कभी कभी हो सकता है कुछ x का वैल्यू जीरो ले, y का वैल्यू जीरो ले, वो सेटिस्फाई कर जाए, तो ये आइडेंटिटी नहीं है। आइडेंटिटी वो है जो हर एक x और y के वैल्यू के लिए जो वेरिएबल्स हैं वो पुट करें, उसके लिए वो उसको सेटिस्फाई करे। अगर कभी नहीं करे तो उसको कॉन्ट्राडिक्शंस कहते हैं, और करे हमेशा तो उसको आइडेंटिटीज कहते हैं, इक्वालिटी का साइन लेके, है ना। और ओपन सेंटेंस किसको कहते हैं? तो आइडेंटिटीज हो गया, और दूसरा क्या हो गया? कॉन्ट्राडिक्शंस, जो हमेशा फॉल्स दे, ये हमेशा ट्रू होगा, ये हमेशा क्या देगा? फॉल्स देगा। उसी तरह से ओपन सेंटेंस, ओपन सेंटेंस क्या होता है? जो कभी ट्रू हो और कभी फॉल्स हो। तो ये सब बातों से उतना ज़्यादा हमें फ़र्क नहीं पड़ता है, हमें काम की बात करनी है, काम की बात आगे जाके शुरू होने वाली है। लेकिन आपकी किताब में जो चीज़ें दी है वो मैंने बता दिया, इक्वेशन मैंने बता दिया, ये हमारा क्या है? इक्वेशन है। इक्वेशन का मतलब एक साइन होगा, कौन सा वाला? इक्वलिटी वाला। कौन सा वाला बताइए? इक्वलिटी वाला एक साइन होगा। और इधर हमारा एक एक्सप्रेशन है, इसको अलजेब्राइक एक्सप्रेशन कहते हैं, इक्वलिटी, और इधर फाइव है, तो इसको बोलते हैं हम लोग इक्वेशन। क्या बोलते हैं? इक्वेशन। समझ गए? इक्वेशन क्या होता है हमारा? इक्वलिटी साइन होता है, Variable होता है, ये सारी चीजें। उसी तरह इन इक्वेशन हो सकता है। सिंपल इक्वेशन में क्या होगा? सिंगल Variable होगा, सिंगल Variable होगा और पावर वन होगा, आई थिंक, देख लीजिएगा वो, है ना, वो हम लोग देख लेंगे। फिर उसके बाद कुछ प्रॉपर्टीज है, ये सब देखने की जरूरत नहीं है, आप खुद देख लीजिएगा तो समझ आ जाएगा। रिफ्लेक्सिव प्रॉपर्टी वो उसी का इक्वल होता है, तो उसको हम रिफ्लेक्सिव प्रॉपर्टी कहते हैं, है ना। तो इन सारी चीज़ों पे दिमाग ना हम लोग लगा के सीधे समझते हैं। Solving an equation in one variable, क्या टॉपिक होगा हमारा? Solving an equation in one variable. मतलब इक्वेशन का मतलब समझ गए, इक्वेशन का मतलब इक्वालिटी साइन होगा, कांस्टेंट और वेरिएबल्स होंगे, लेकिन यहां पे सिर्फ और सिर्फ एक Variable इस्तेमाल होगा। जैसे एग्जाम्पल हम सीधे लें, एग्जाम्पल 1.1 में दिया हुआ है two x plus ten is equal to forty, है ना। तो बताइए x का कौन सा वैल्यू इसको सेटिस्फाई करेगा। क्वेश्चन में बोला find the value of x। जब भी बोले कि x का वैल्यू निकालना है तो ये x का वो वैल्यू निकालना है जिससे ये इक्वेशन सेटिस्फाई हो जाए, समझ रहे हैं। जैसे मैं यहां पे वन पुट करके देखूं तो two into one plus ten क्या होगा, टू प्लस टेन, है ना, कितना आंसर आएगा, ट्वेल्व।
समझ पा रहे हैं? उसी तरह two into two plus ten, two two ज़ा फोर प्लस टेन कितना आएगा? फोर्टीन। इस तरह से क्या क्या पुट करके देखें, टू इंटू अगर हम क्या रख दें फिफ्टीन प्लस टेन, तो पंद्रह दूना तीस प्लस दस कितना आया? चालीस। तो इस तरह से बार बार ट्राई करके आप रिजल्ट लेके आ सकते हैं कि x का वैल्यू 15 है जो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है। That is we can say x is equal to 15 is the solution of this equation. लेकिन क्या इस तरीके से करना बेहतर होगा? ये बहुत अच्छा तरीका नहीं है, हिट एंड ट्रायल मेथड है। हमें करना पड़ेगा ट्रांसपोजिशन। क्या मतलब है इसका? इसका मतलब यह है कि देखिए टू एक्स प्लस टेन है और अगर यहाँ से x निकालना है तो हमें उसके साथ जितनी सारी चीज़ें हैं उसको हटाना पड़ेगा। दैट इज टेन हटाना पड़ेगा, टू हटाना पड़ेगा। पहले हम टेन हटाने की कोशिश करें तो टेन घटाना पड़ेगा। टेन अगर लेफ्ट में अगर हम घटाए लेफ्ट हैंड साइड में, तो राइट हैंड साइड में भी सेम ऑपरेशन करना पड़ेगा, अदरवाइज ये बैलेंस नहीं होगा। तो to balance the equation, left side अगर हमने दस घटाया तो राइट साइड भी हमने कितना घटाया, दस घटाया। दस दस यहाँ पे कैंसिल हो गया तो टू एक्स हो गया फोर्टी माइनस टेन कितना, थर्टी। अब टू हटाना है तो टू हटाना है तो लेफ्ट साइड हमने किससे डिवाइड किया, टू से, और राइट साइड भी किससे डिवाइड करेंगे, टू से। बैलेंस हो गया, टू टू कैंसिल हो गया। तो जब भी आप डिवाइड करेंगे दोनों तरफ सेम नंबर से आप डिवाइड कर सकते हैं इक्वेशन में, लेकिन नीचे जीरो नहीं होना चाहिए बस। इससे क्या पता चला, और भी बातें मैं बता रहा हूं। एक्स बराबर कितना आया, फिफ्टीन। हम डायरेक्टली ऐसा भी कर सकते हैं कि two x plus ten is equal to अगर फोर्टी है, प्लस टेन उस पार जाके क्या हो गया, माइनस टेन, टू एक्स बराबर कितना आ गया, थर्टी, या टू मल्टीप्लाइड है उधर जाके क्या हो जाएगा, डिवाइड, दैट इज एक्स कितना आ गया, फिफ्टीन। तो हमने यहां से कंक्लूजन निकाला कि इस पार अगर प्लस है तो उस पार जाके माइनस हो जाएगा, इस पार इंटू है तो उस पार डिवाइड हो जाएगा, इस पार माइनस है तो उस पार प्लस हो जाएगा, इस पार इंटू है तो उधर डिवाइड हो जाएगा, इस पार डिवाइड है तो उधर इंटू हो जाएगा। इस तरह से जो हम काम करते हैं इसको बोलते हैं ट्रांसपोजिशन। क्या बोलते हैं, ट्रांसपोजिशन। क्या बोलते हैं, ट्रांसपोजिशन। देखिए पीछे और भी थ्योरीज लिखी हुई है तो उसको आप पढ़ लें, खुद ही समझ आ जाएगा, वो इंपॉर्टेंट है ही नहीं। हमें इक्वेशन को सॉल्व करना आना चाहिए, है ना। तो इक्वेशन सॉल्व करने के लिए हमें क्या चाहिए, ट्रांसपोजिशन। प्लस उस पार जाके माइनस होगा, माइनस उस पार जाके प्लस होगा, इंटू उस पार जाके डिवाइड होगा, डिवाइड उस पार जाके इंटू हो जाएगा। क्लियर है? This is called transposition. और ये क्या है, एक Variable वाला इक्वेशन, और पावर क्या है, वन। ऐसे इक्वेशन को हम बोलते हैं Linear Equation. पावर टू होता तो होता क्वाड्रेटिक इक्वेशन, मतलब मैक्सिमम पावर। ठीक है, चलिए समझ आते जाएगा आपको। तो पहला हमने सॉल्व किया। दूसरा है five x minus eight, eleven point two, five x minus eight is equal to eight x plus, आसान है, समझ रहा हूं मैं आसान है, लेकिन तब भी कराना तो पड़ेगा।
देखिए अब अगर हम बात करें कि आप बताइए पांच गधे और छह गधे कितने, ग्यारह गधे, पांच गधे और छह घोड़े जोड़ पाएंगे क्या? तो घोड़े को घोड़ों का साथ जोड़ते हैं और गधों को गधों के साथ, मतलब x को x के साथ रखना है और कांस्टेंट को कांस्टेंट के साथ। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा बच्चों, फाइव एक्स, एट एक्स यहाँ प्लस में, इस पार आके क्या होगा माइनस में, बाईस माइनस एट उस पार जाके क्या होगा प्लस एट। अब वो मैं ट्रांसपोजिशन करके नहीं दिखा रहा हूँ बीच वाला। Five x minus eight x कितना आएगा निगेटिव थ्री एक्स, और बाईस और आठ कितना होगा थर्टी, तो एक्स बराबर यहाँ निगेटिव थ्री मल्टीप्लाइड है तो थर्टी बाई इधर हो जाएगा निगेटिव थ्री, तो एक्स बराबर क्या होगा negative ten, plus minus minus होता है। तो अगर मैं यहाँ पे निगेटिव टेन पुट करके देखूं तो रिजल्ट हमारा सेटिस्फाई करेगा। ये आप चेक कर सकते हैं। जैसे मैं बोलूं फाइव इंटू यहाँ पे कितना एल एच एस में निगेटिव टेन है ना माइनस एट, तो निगेटिव टेन इंटू फाइव कितना निगेटिव फिफ्टी माइनस एट, ये आया निगेटिव फिफ्टी एट। उसी तरह से राइट हैंड साइड में अगर हम पुट करके देखें निगेटिव टेन, तो eight into negative ten plus twenty two, eight कितना negative eighty plus twenty two, एक निगेटिव एक पॉजिटिव घटेगा वैल्यू, दस में दो गया आठ, सात में दो गया पाँच, निगेटिव फिफ्टी एट आया। तो सेटिस्फाई किया कि नहीं? तो x का वो वैल्यू है ये जिससे इक्वेशन सेटिस्फाई हो जा रहा है। सारे x के वैल्यू के लिए नहीं, किसी, किसी एक के लिए। अगर सबके लिए करता तो आइडेंटिटी हो जाता है, ये इक्वेशन है, आइडेंटिटी नहीं। आइडेंटिटी होने के लिए सारे एक्स वाई वैल्यू के लिए क्या करना चाहिए, सेटिस्फाई करना चाहिए। यहाँ तो एक्स और वाई नहीं है, सिर्फ एक्स है वैसे। ठीक है बच्चों, बहुत बढ़िया। तो 11.2 हमारा हो गया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन अगर देखें 11.3, 11.3 इसमें क्वेश्चन क्या कह रहा है, 11.3 कह रहा है a teacher has 45 chocolates. A teacher has, एक टीचर है जिसके पास 45 चॉकलेट्स हैं। कितने चॉकलेट्स हैं बच्चों? 45 चॉकलेट्स हैं। After giving 2 chocolates to each student she is left with 7 chocolates. How many students are there in the class? है ना, बोला है 45 चॉकलेट्स में एक एक को, एक एक को कितना, 2 चॉकलेट्स टू ईच स्टूडेंट, है ना, और लेफ्ट कितना हुआ 7 चॉकलेट्स। तो बोला how many students are there in class, तो let number of students in the class be x. तो एक स्टूडेंट को अगर 2 चॉकलेट्स मिले तो एक्स स्टूडेंट्स को कितने मिलेंगे, टू एक्स। तो नंबर ऑफ चॉकलेट्स कितने हो गए टोटल, टू एक्स। अब भी कितने चॉकलेट्स है, 7, तो टू एक्स हो गया प्लस 7, मतलब देखिए एक बच्चा को 2 चॉकलेट्स, तो एक्स बच्चे हैं तो टोटल टू एक्स बांट दिए। अब भी मैम के पास कितना है, 7, है ना। और टोटल चॉकलेट्स कितने हैं? 45। तो कि टू एक्स जो बांटा और सात जो उनके पास है, ये सारा मिलके 45 हुआ ना। तो टू एक्स बराबर क्या हो जाएगा, ट्रांसपोजिशन करके माइनस सात उस पार, तो टू एक्स बराबर पंद्रह में सात गया आठ, थर्टी एट, तो एक्स आ गया हमारा thirty eight by two, that is x कितना आ गया 19। मतलब बच्चे कितने हैं 19। अब खुद सोचिए 19 बच्चे हैं, एक एक बच्चा को दो दो चॉकलेट्स मिले तो 38 चॉकलेट्स मैम ने बांट दी और 7 उनके पास है, तो बताइए टोटल 45 हुआ कि नहीं। तो आप चेक कर सकते हैं इसी तरीके से, ठीक है। तो इतनी बात आपको समझ आई होगी। ओके बच्चों, इतना आप कॉपी करें, फिर नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ते हैं, है ना। चलिए अब हम लोग जानेंगे साइमल्टेनियस लीनियर इक्वेशंस। क्या जानेंगे बच्चों? Simultaneous linear equations. वैसे हम लोग दो ही वेरिएबल्स वाला लेंगे। अब एक बात तो आपको समझ आ गई कि अगर सिंगल Variable है तो एक इक्वेशन इनफ है उसके सॉल्यूशन को पाने के लिए। आप देख लिए मैंने तीन क्वेश्चंस कराए, उसमें सिर्फ एक एक Variable ही इस्तेमाल हो रहा था। तो जब इक्वेशन में सिंगल Variable हो then you need only one equation. If you have two variables then you will need two equations. तो वही हम लोग अभी डिस्कस करने जा रहे हैं। इसका सॉल्यूशन ही जानना हमें ज़रूरी है, आ, मतलब हमारा मकसद है। सबसे पहले जानेंगे नंबर वन, ये हम टू वेरिएबल्स की ही बात करेंगे, याद रहे, एक साथ दो इक्वेशंस होंगे, है ना। Elimination by cancellation, two variables की बात हो रही है, ख्याल में रहे, है ना। सबसे पहला जानेंगे क्या, एलिमिनेशन बाय कैंसिलेशन। अब इसमें अगर क्वेश्चन करें हम लोग तो अपने आप बात समझ आ जाएगी। जैसे एक क्वेश्चन है एग्जाम्पल 11.4, है ना, इसमें कह रहा है three x plus five y is equal to twenty one, दूसरा है two x plus three y is equal to thirteen, है ना। तो इस क्वेश्चन में अगर हम ठीक से देखें तो दो वेरिएबल्स वाला इक्वेशन है और दो इक्वेशंस एक साथ दिया हुआ है। इसको इक्वेशन वन मान लेते हैं और इसको इक्वेशन टू मान लेते हैं। और करना क्या है, इसको सॉल्व करना है कि x और y का कौन सा वैल्यू दोनों को सेटिस्फाई करे। अलग-अलग से तो कई x और y दोनों को सेटिस्फाई करेगा, लेकिन x और y के वो वैल्यूज हमें निकालने हैं जो दोनों इक्वेशंस को साइमल्टेनियसली सेटिस्फाई करे। जैसे मैं बोलूं x plus y is equal to two और x minus y is equal to two, तो x का वैल्यू अगर जीरो रखें, y का वैल्यू टू रखें, जीरो प्लस टू टू आएगा, बट जीरो माइनस टू तो निगेटिव टू आ जाएगा ना। तो दोनों को सेटिस्फाई करना है, वो निकालना है x और y का वैल्यू। तो यहाँ क्या करेंगे वो देखना पड़ेगा, है ना, इसमें बाद में समझेंगे। Y y cancel, two x बराबर फोर, तो x आ गया टू और y आ जाएगा जीरो। X अगर टू रखें और y जीरो रखें तो टू प्लस जीरो टू होगा, टू माइनस जीरो टू होगा। मतलब x का वैल्यू टू लें और y का वैल्यू जीरो लें, जो दोनों इक्वेशन को सेटिस्फाई करे। मतलब ऐसा x और y का वैल्यू निकालना है जो दोनों को सेटिस्फाई करे। सिंगल अगर हमारे पास एक इक्वेशन है, एक ही इक्वेशन दो वेरिएबल्स के, तो x और y के डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज हम ले सकते हैं, मतलब इन्फिनाइट सॉल्यूशंस हैं। लेकिन अगर दो इक्वेशन साथ में लेना है तो यूनिक सॉल्यूशन मिलेगा। क्या मिलेगा? जरूरी नहीं है, बाद में समझेंगे, सॉल्यूशन नहीं भी मिल सकता है और इन्फिनाइट सॉल्यूशंस भी आ सकता है, वो अलग केस है। अभी हम जो कर रहे हैं एग्जाम्पल वो यूनिक सॉल्यूशन वाला, एक्स और वाई के वो वैल्यूज बताने हैं जो दोनों को एक साथ सेटिस्फाई करे, और कैंसिल करना एलिमिनेट करके, एलिमिनेशन बाय कैंसिलेशन है पहला। तो कैंसिल करने के लिए क्या करेंगे, अब बताइए, यहां पे अगर हमको कैंसिल करना है सीधे वाई वाई कैंसिल हो जाएगा जोड़ने से, यहां कैंसिल नहीं हो पाएगा क्योंकि वाई में यहां फाइव मल्टीप्लाइड है, वाई में थ्री, वाई वाला कैंसिल नहीं हो सकता। एक्स वाला कैंसिल हो जाएगा तब जब यहां पे दोनों बराबर हो। तो या तो वाई के कोफिशिएंट्स को या एक्स के कोफिशिएंट्स को, मतलब जो मल्टीप्लाइड इसको कोफिशिएंट कहते हैं, उसको हमें इक्वल करने की कोशिश करनी है। तो इसको इक्वल करने के लिए आप खुद बताइए, मान लेते हैं मैंने एक्स को मुझे इक्वल करना है या वाई वाले को इक्वल करना है, मैं एक्स वाले को इक्वल अगर करना चाहूं तो खुद बताइए फर्स्ट वाले इक्वेशन को, फर्स्ट यही क्वेश्चन है हमारा, है ना, फर्स्ट वाले इक्वेशन को कितना से मल्टीप्लाई कर दें, टू से, तो थ्री टू ज़ा सिक्स एक्स हो जाएगा। दूसरे वाले को कितना से मल्टीप्लाई कर दें, थ्री से। तो इस तरह से एडजस्टमेंट करना है जिससे दोनों का जो न्यूमेरिकल वैल्यू, मतलब दोनों का जो एक्सप्रे दोनों का जो एक्सप्रेशन है दोनों का वो सेम होना चाहिए। जैसे यहाँ थ्री एक्स यहाँ टू एक्स है, तो यहाँ अगर टू से मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ सिक्स एक्स हो जाएगा, यहाँ थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ सिक्स एक्स हो जाएगा। तब घटाएंगे तो कैंसिल हो सकता है, जोड़ के या घटा के, यहाँ घटा के कैंसिल होगा, वो हमको देखना पड़ेगा। ये क्वेश्चन मैं करा रहा हूं, और भी करेंगे तो समझ आ जाएगा, डोंट वरी फॉर दैट. तो एलिमिनेशन बाय कैंसिलेशन में हमने क्या किया, यहां पे आप एक काम कर सकते हैं, दोनों का एलसीएम निकाल के देख सकते हैं, मतलब जैसे भी हो इन दोनों को बराबर करना है, प्लस माइनस के बारे में चिंता नहीं करनी आपको। अब बताइए टू से मल्टीप्लाई करेंगे, आप बोलेंगे सर टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो डिसबैलेंस हो जाएगा। नहीं, टू से मल्टीप्लाई सिर्फ इसको थोड़े कर रहे हैं, लेफ्ट हैंड साइड को भी कर रहे हैं और राइट हैंड साइड को भी कर रहे हैं। तो अगर देखें तो ये होगा टू थ्री ज़ा सिक्स एक्स, टू फाइव ज़ा टेन वाई, ट्वेंटी वन टू ज़ा फोर्टी टू, यहाँ पे थ्री से थ्री टू ज़ा सिक्स एक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन वाई, थर्टीन थ्री ज़ा थर्टी नाइन। अब हमारे पास जो इक्वेशन वन और टू है थोड़ा सा चेंज हुआ। चेंज कैसे की, क्या किए चेंज, क्या, क्यों चेंज किए, या तो एक्स वाले टर्म को सेम करने के लिए या वाई वाले टर्म को। अब क्या करें तो दोनों कैंसिल होगा, सिक्स और सिक्स एक्स, सिक्स एक्स और सिक्स एक्स को कैंसिल करने के लिए दोनों इक्वेशन को घटाना पड़ेगा। ये फर्स्ट इक्वेशन हमारा, एक बार फिर उसी को फर्स्ट और सेकंड ही लिखते हैं, बस थोड़ा सा बदलाव किए। अब बताइए इसको अगर हमको कैंसिल करना है तो एक और दो घटाना पड़ेगा ना, घटाने का मतलब लेफ्ट लेफ्ट से घटेगा, राइट राइट से घटेगा। तो six x plus ten y minus करना पड़ेगा, है ना, six x plus nine y is equal to right में क्या है, forty two minus thirty nine. ऐसा हम कर सकते हैं। इसको अगर हम तोड़ें, six x plus ten y minus six x minus plus कितना, माइनस नाइन वाई, बारह में नौ गया तीन, और यहाँ पे क्या हो गया हमारा चार में तीन गया, ये आएगा, है ना। अब सिक्स एक्स सिक्स एक्स क्या हो cancel, ten y minus nine y कितना, one y is equal to three, तो यहाँ से वाई निकल गया। तो इस तरह से करना आपको अगर अच्छा लगता है तो कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं किया जाता है। हम लोग यहाँ पे एक लाइन सेगमेंट ड्रॉ कर देते हैं, और चूंकि घटाने से ये होगा तो हम लिखेंगे सब ट्रैक्टिंग। सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे माइनस आ जाएगा, देखिए माइनस आ गया, यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस आ गया, यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस आ गया, यहाँ पे भी माइनस आया इस पार, तो यहाँ पे प्लस है तो क्या आ गया माइनस। अगर माइनस होता तो माइनस माइनस क्या हो जाता plus. Six x six x cancel हो गया, टेन वाई या प्लस को मत देखिए माइनस को, ten y minus nine y कितना, y is equal to three. तो बताइए एलिमिनेट हो गया ना कैंसिल करके, कैंसिल कर दिए, एक्स एलिमिनेट हो गया, बस वाई निकल गया। अब जब वाई निकल गया, वाई किसी भी इक्वेशन में पुट करेंगे तो एक्स निकल जाएगा, ठीक है। इसको बोलते हैं एलिमिनेशन बाय कैंसिलेशन। तो क्या हो जाएगा, three x plus five y is equal to twenty one. तो three x plus five y का वैल्यू थ्री है is equal to twenty one, that is three x is equal to twenty one, fifteen उस पार जाएगा तो minus fifteen, three x is equal to ग्यारह में पाँच गया छः, है ना, तो एक्स हो जाएगा हमारा सिक्स बाई थ्री, तो ये हो गया टू। तो एक्स का वैल्यू टू हुआ और वाई का वैल्यू थ्री, तो एक्स का वैल्यू टू और वाई का वैल्यू जो थ्री है, यही हमारा आंसर हुआ। मतलब क्या हुआ कि x का वैल्यू टू और y का वैल्यू थ्री फर्स्ट इक्वेशन को ही सेटिस्फाई नहीं करेगा, सेकंड को भी करेगा। मतलब ये साइमल्टेनियसली दोनों इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। हो सकता है, हो सकता है कि होगा कि x और y का और भी वैल्यू मिल सकता है जो फर्स्ट को सेटिस्फाई करे, लेकिन सेकंड को नहीं करेगा। लेकिन टू और थ्री एक ऐसे रिजल्ट्स हैं, एक ऐसा रिजल्ट है x और two, x two y three कि वो दोनों को एक साथ सेटिस्फाई करेगा। आप चाहें तो इसको चेक कर सकते हैं, चेक कर लेते हैं, अगर चेक करना है तो कर लीजिए। पहला क्या, three x plus five y, तो थ्री एक्स, एक्स कितना टू, फाइव वाई, वाई कितना थ्री, है ना, तीन दूना छः, पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह छः कितना आया इक्कीस आ गया, सही है। उसी तरह से सेकंड वाला two into two plus three into three, दो दूना चार, तीन तिया नौ, नौ चार कितना आ गया तेरह, सेटिस्फाई कर रहा है। तो आप चेक कर सकते हैं, आपको आंसर भी देखने की ज़रूरत नहीं है। तो इसको एलिमिनेट किए कैंसिल करके, ठीक है। और भी क्वेश्चंस होंगे तो आपको और बात समझ आ जाएगी कि कैसे होता है। कुछ एग्जाम्पल्स और भी ले सकते हैं। मैं सिंपली अगर एग्जाम्पल लूँ कि हमारे पास x प्लस वाई, अभी जो मैंने बोला टू है, और है ना x माइनस वाई कितना है, टू है, अभी जो एग्जाम्पल लिया था। अब बताइए इसमें तो कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं, वाई वाई सीधे कैंसिल हो रहा है। इसको फर्स्ट इक्वेशन मान लेते हैं, सेकंड, फर्स्ट और सेकंड घटाएंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ना, एक्स कैंसिल हो जाएगा तब। अगर हमको डायरेक्ट अगर वाई कैंसिल करना है तो ऐड कर देंगे, तो इसको क्या कर देंगे बोलिए, एडिंग। जब ऐड करते हैं तो कोई फर्क ही नहीं पड़ता, ऐड करने से देखिए क्यों नहीं फर्क पड़ेगा, लेफ्ट वाला और लेफ्ट वाला जुड़ेगा, राइट वाला और राइट वाला जुड़ेगा, तो यहाँ पे क्या होगा, x plus y plus x plus minus minus y बराबर four, y y cancel, x x कितना हो गया टू एक्स बराबर फोर, एक्स बराबर क्या हो जाएगा टू। मतलब अगर ऐड करते हैं तो जैसा है वैसे ही रह जाएगा, वाई वाई क्या हो गया कैंसिल, एक्स एक्स क्या हो गया two x, two two add हो गया क्या हो गया फोर, तो एक्स हो जाएगा फोर बाई टू, तो एक्स हो जाएगा टू, एक्स यहाँ पुट कर दीजिएगा वाई निकल जाएगा। मतलब ये एलिमिनेशन बाय कैंसिलेशन ऐड भी कर सकते हैं और सब्ट्रैक्ट भी कर सकते हैं। अगर पहले से ही वाई या एक्स के जो टर्म्स हैं वो अगर आपस में बराबर हैं तो आप ऐड या सब्ट्रैक्ट करके काम चला सकते हैं, नहीं है तो आपको फिर उसे ठीक करना पड़ेगा कुछ एडजस्ट करके। तो एलिमिनेशन बाय क्या था, कैंसिलेशन। अब आते हैं एलिमिनेशन बाय Substitution. दूसरा क्या, second number elimination by Substitution. अब यहाँ सब्सटीट्यूट पुट करके देखना है। जैसे यहाँ क्वेश्चन लिया है एग्जाम्पल 11.5 में, क्या लिया है, five x minus two y is equal to seventeen. Answer same ही आएगा, मेथड्स अलग अलग हैं। Three x plus y is equal to eight, ये दो इक्वेशंस हैं हमारे पास, एक्स और वाई का वैल्यू फाइंड आउट करना है। तो करें तो करें क्या, तो पहला वाला इक्वेशन अगर लें हम five x minus two y is equal to seventeen, मैं समझाऊंगा अभी। तो फाइव एक्स बराबर क्या हो जाएगा सेवनटीन प्लस टू वाई, तो यहाँ से एक्स आएगा seventeen plus two y by five. मतलब जो एक्स का एक्सप्रेशन वाई के रिस्पेक्ट में आया इसी को आपको पुट करना है किसी दूसरे इक्वेशन में। मतलब फर्स्ट वाले को मैंने सॉल्व किया, एक्स को वाई के रिस्पेक्ट में निकाला, या वाई को भी आप एक्स के रिस्पेक्ट में निकाल सकते हैं। तो सेकंड वाला इक्वेशन क्या है, three x plus y is equal to eight, यहाँ पुट कर देंगे एक्स, और एक्स है कितना seventeen plus two y divided by five और plus y is equal to eight. तो एलिमिनेट कर दिए किसको, एक्स को सब्सटीट्यूट करके, तो इसका नाम हो गया एलिमिनेशन बाय Substitution. क्या हो गया, सत्रह तिया इक्यावन प्लस तीन दूना छः y divided by five plus y is equal to eight. तो यहाँ वन छुपा हुआ है, फाइव, यहाँ क्या होगा fifty one plus six y plus five y is equal to eight, ये फाइव मल्टीप्लाई हो जाएगा, फिफ्टी वन प्लस छः पाँच ग्यारह वाई, आठ पंचे चालीस, तो ग्यारह वाई हो जाएगा चालीस माइनस इक्यावन, तो यहाँ से eleven y is equal to negative eleven आएगा, तो वाई हो जाएगा निगेटिव एलेवन बाई एलेवन, तो वाई का वैल्यू आ गया निगेटिव वन।
आंसर वैसे भी वही आएगा। तो y आ गया निगेटिव वन। अब x निकाल लेंगे पुट करके किसी और में, तो x हमारा कितना है ऑलरेडी पता है कि जो x है हमारा 17 plus two y by five है, तो 17 प्लस टू वाई कितना है निगेटिव वन बाई फाइव, तो x का वैल्यू होगा 17, यहाँ प्लस है, आई एम सॉरी, तो 17 माइनस टू बाई फाइव, सत्रह में दो गया पंद्रह बाई पाँच, ये कितना आ गया थ्री, दैट इज x आ गया थ्री और y आ गया निगेटिव वन, तो three comma negative one is the solution. आप चाहें तो इसको पुट करके चेक कर लें, है ना, x थ्री और y नेगेटिव वन। तो दो मेथड्स हमने बता दिए, तीसरा मेथड अब बताने जा रहे हैं और ग्राफिकल मेथड इसमें नहीं बताएंगे, वो नेचर ऑफ सॉल्यूशंस में बता देंगे। ओके, तो तीसरा मेथड बताएंगे और चौथा मेथड हम नहीं बताएंगे, ठीक है। 11.6 मतलब तीसरा मेथड का नाम है adding two equations and subtracting one equation from the other. Adding and subtracting लिख दे रहे हैं। इसमें कुछ आ, मतलब एक तरह के क्वेश्चंस ही सॉल्व होते हैं ज़्यादा, है ना, सारे को आप इस तरह से नहीं कर सकते हैं। क्या कहना चाह रहा हूँ देखिए, four x plus three y is equal to eleven और three x plus four y is equal to ten, three x plus four y is equal to ten, ये फर्स्ट Equation है और ये सेकेंड Equation है, है ना। तो ऐसे में जैसे ये थ्री फोर, फोर थ्री थ्री फोर है, ऐसे में हम क्या कर सकते हैं, फर्स्ट और सेकंड दोनों को एक बार आप जोड़ेंगे एक बार घटाएंगे। जोड़ेंगे तो क्या होगा, चार और तीन सात एक्स, तीन और चार सात वाई बराबर ग्यारह और दस कितना इक्कीस। दोनों में अगर सेवन कॉमन ले लें तो एक्स प्लस वाई बराबर ट्वेंटी वन, यही होता है जब दोनों में उल्टा पुल्टी करें, फोर थ्री थ्री फोर तो सेवन सेवन आ गया, x plus y seven three ज़ा ट्वेंटी वन, ये एक Equation आ गया। अब अगर घटा दें तो लेफ्ट लेफ्ट घटेगा, राइट राइट घटेगा, तो four x plus three y minus three x plus four y is equal to eleven minus ten कर सकते हैं। Four x minus three x कितना, x plus three y minus four y minus plus minus minus y आएगा, is equal to eleven minus ten कितना आएगा वन। ये दूसरा Equation आ गया। तो एक आया हमारा x plus y is equal to three, एक आया x minus y is equal to one. इससे फायदा क्या हुआ, ये दोनों जो इक्वेशंस हुए एक बहुत ही साधारण हो गए, इसको सॉल्व कर सकते हैं। आप चाहें तो वो दोनों मेथड इस्तेमाल कर ही सकते हैं, आप आज़ाद हैं। इसमें फ़ायदा क्या हुआ, दोनों को बस ऐड कर देना, वाई वाई खत्म, two x is equal to four, तो यहाँ से एक्स आ गया टू। उसी तरह से एक्स अगर टू आ गया तो x plus y is equal to हमारा क्या है थ्री, तो y is equal to three minus x, और x है कितना टू, यहाँ से वाई वन आ गया। तो हमारा जो सॉल्यूशन हुआ उसका सेट हुआ two comma one, two comma one is the solution of this these equations. Okay, तो सही है। तो इसके बाद हम लोग क्या जानेंगे, ग्राफ्स, और ग्राफ्स के साथ नेचर ऑफ सॉल्यूशंस या जो भी डिस्कशन होगा उसमें बताया जाए, बता दिया जाएगा, ठीक है। आई थिंक आपको बातें समझ आई होगी। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.